कैसे हैं आप लोग और कैसी चल रही है आप लोग तैयारी? स्वागत है आप सभी मेरे प्यारे छोटे भाई और छोटी बहनों का। सभी लोग जल्दी से आ जाएं। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। I hope कि आप सब बढ़िया बढ़िया से पढ़ाई कर रहे होंगे और इसी तरीके से ठंड के मजे भी घर पे रह करके ही ले रहे होंगे। और कृपया करके इस समय जो ठंड का मौसम है उसमें थोड़ा सा अपने आप को सावधानी बरतते हुए, ठीक है, स्नान के समय को जो है एक सही समय पर निर्धारित करिएगा, गलत समय पर नहाइए धोइएगा नहीं। मेरा नाम है Jitendra Kumar, मैं आपके GS का एजुकेटर हूं। Unacademy प्लस में GS की संपूर्ण तैयारी को आसान करता हूं और आप सबको बताया Unacademy के ऑफर का आज जो है आखिरी दिन है। यदि आपने अभी तक Unacademy सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं, अपनी तैयारी को आसान बना सकते हैं। मैं संपूर्ण GS की तैयारी को आसान करता हूँ Unacademy प्लस में, तो आप मेरे साथ जुड़ करके भी GS के आप सभी अपने हर एक टॉपिक को GS का कवर कर सकते हैं। Unacademy में आपको जुड़ने के लिए जो है डिस्काउंट कोड G10 apply करना है। यह डिस्काउंट जो है आज रात 12 बजे तक ही है, तो आज रात में 23% डिस्काउंट का जो है जो चल रहा ऑफर था वो खत्म होने वाला है। तो आप देर ना करें, Unacademy के साथ जुड़ें और Unacademy के साथ जुड़ने के लिए डिस्काउंट कोड जो है G10 apply करना ना भूलें। वहीं पर आपको बताया हमारे बैच हैं लक्ष्य बैच फॉर CHSL, वहीं पर आपका दूसरा बैच है टारगेट बैच फॉर MTS। जो लोग यहाँ पर मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, सफलता बैच फॉर SSC CGL, इन सभी बैचों में आपको इंडिया के सभी top educator like Sahil sir, Kirti ma'am, ठीक है, आपके Aman, Robin sir, Ravi ma'am, Ravi sir और साथ ही साथ जो है सुमित गोयल सर जो है आपको पढ़ा रहे होंगे। तो इन सभी बैचों को इनरोल करें और हमारे साथ जुड़ें। किसी भी एक बैच को आप इनरोल करते हैं और इनरोल करते समय डिस्काउंट कोड G10 apply करते हैं तो आपको Unacademy के सारे बैच एक्सेस करने के राइट जो है मिल जाते हैं। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, मेरा नाम Jitendra Kumar है, मैं आपके GS का एजुकेटर हूं। Unacademy प्लस में GS की संपूर्ण तैयारी को आसान करता हूं। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। सभी लोग जल्दी से आ जाएं, एक बार वीडियो को शेयर कर दें ताकि आपके अन्य दोस्त भी क्लास में उपस्थित हो जाएं। और एक बेहतरीन जो है हम जो क्वेश्चंस हैं खास करके CGL Tier 1 और Tier 2 के लिए, उनको यहाँ पर करंट अफेयर के सवाल ज़्यादा रहेंगे और उनको यहाँ पर कवर करेंगे। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। CGL Tier 1 और Tier 2 के लिए बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि मेरा नाम Jitendra Kumar है, मैं आपकी GS के सारे सेगमेंट कवर करता हूं और आपको हिंदी ग्रामर पढ़ने के लिए आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। तो हिंदी ग्रामर की भी क्लासें आप मेरे साथ जुड़ करके कंप्लीट कर सकते हैं, हिंदी ग्रामर। इसके अलावा जो है आप कंप्यूटर का भी कोर्स मेरे साथ जुड़ करके कवर कर सकते हैं। आज जो है ठंड बहुत ज़्यादा है दिल्ली में और हम लोग यहाँ पर सभी लोग बढ़िया तरीके से पढ़ाई भी कर रहे हैं और ठंड में ही ज़्यादा पढ़ाई होती है। बहुत बहुत स्वागत है आपका। एक बेहतरीन सवाल आपके सामने, who is the author of the book title the India way strategic for an uncertain world? The India way strategy for an uncertain world जो है ये पुस्तक जो है किसके द्वारा लिखी गई है? राइट आंसर दें। सेशन को एक बार फटाक से शेयर कर दें ताकि आपके अन्य दोस्त भी क्लास पे आ जाएं और मैं भी एक बार सेशन को शेयर कर देता हूं, ठीक है। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का।
चलिएगा सभी लोग आ जाइए। राइट आंसर दें अभिनव जी, वेरी गुड। तो ये जो है हमारे जो इस समय देश के मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर हैं उनकी पुस्तक है, मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर। जो हमारे देश के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं जयशंकर प्रसाद, उन्होंने ये बुक जो है लिखी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है, आपको याद रखना है। मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के द्वारा लिखी गई ये पुस्तक है, the India way strategy for a uncertain world. Next, the Indian Army along with which institution flight tested, यदि आपसे कहा जाए quick reaction surface to air missile, quick reaction surface to air missile, जैसे आपने सुना है medium range surface to air missile, medium range surface to air missile, उसी प्रकार से क्विक रिएक्शन जो है मीडियम रेंज जो है सरफेस टू एयर मिसाइल जो है बनाई गई थी। सरफेस टू एयर मिसाइल किसके द्वारा बनाई गई थी? QRSAM, और साथ ही साथ वर्टिकल रेंज जो है, वर्टिकल रेंज जो है सरफेस टू एयर मिसाइल, ये सारी मिसाइलें जो है किसके द्वारा डेवलप की गई हैं? तो बिल्कुल सही आंसर DRDO के द्वारा। ठीक है, यदि आपसे कहा जाए इस समय DRDO के चीफ जो है कौन है? DRDO कब बना था? 1958 में बना था। DRDO का हेडक्वार्टर कहाँ पर पड़ता है? तो आपको पता है दिल्ली में पड़ता है। DRDO chief जो है वो उनका नाम क्या है? तो आप बोलना समीर कामत साहब, समीर कामत। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले सवाल पे चलते हैं। Which of the following correctly match respect, यदि आपसे कहा with respect to recent death, यदि आपसे कहा जाए जिन लोगों का अभी निधन हुआ है उन व्यक्तियों में करेक्टली मैच करके बताएं कि ये क्या सही है। ब्रजवासी लाल क्या जो है ये आर्कियोलॉजिस्ट थे, बीबी लाल इनका नाम है, इनका निधन हो गया है, बिल्कुल सही है। ब्रजवासी लाल क्या ASI में, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया में काम करते थे, यस, ASI के चीफ भी रहे हैं। एलिजाबेथ सेकेंड जो है ये क्या ब्रिटेन की महारानी थी जिनका भी निधन हुआ है, it is true और नॉट. ठीक है, शंकराचार्य स्वामी श्री स्वरूपानंद सरस्वती ये जो है द्वारका पीठ गुजरात से बिलोंग करते थे, इनका निधन हुआ है, it is true और नॉट. आप बताएं कि क्या ये सभी करेक्ट हैं या सभी का चुनाव गलत है, राइट आंसर दीजिएगा। बहुत ही प्यारा सवाल है, हाल ही में हुए निधन के संदर्भ में कौन सा जो है कथन सुमेलित नहीं है, राइट आंसर दें।
यदि आपसे कहा जाए क्या बीबी लाल जो है ये आर्कियोलॉजिस्ट सर्वे ऑफ इंडिया से जुड़े हुए हैं, बिल्कुल सही आंसर है। एलिजाबेथ जो है यदि आपसे कहा जाए क्वीन ऑफ, यदि आपसे कहा जाए ब्रिटेन, ये क्या आपका बिल्कुल सही आंसर है। शंकराचार्य जो है श्री स्वरूपानंद सरस्वती जो है ये भी गुजरात से द्वारका पीठ से आते हैं, मतलब ऑल ऑफ एबव जो है करेक्ट हैं। ये करंट में जो आपकी ट्रिब्यूट्स हैं या डेथ एनिवर्सरी डेथ्स हैं ये बहुत ज़्यादा मतलब कि इंपॉर्टेंट होती हैं करंट अफेयर में, तो आप जो है इनको जरूर याद कर लें। व्यक्ति और उनके संबंधित क्षेत्र, क्वीन एलिजाबेथ जो है ये ब्रिटेन की महारानी थी, ये सवाल इस बार सीजीएल में भी पूछा गया है। बीबी लाल के बारे में भी सीजीएल में सवाल आ चुका है। और स्वामी यदि आपसे कहा जाए स्वरूपानंद सरस्वती, ये जो है द्वारका पीठ से बिलोंग करते हैं और ये भी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, आपको पता है which statement is true regarding the global hunger index. यदि आपसे कहा जाए ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है ये अभी हाल ही में आई, भारत की रैंक क्या इस ग्लोबल हंगर इंडेक्स में 107 रैंक है 121 देशों के स्थान पे। Last year India rank 101, it is true, ये पहला क्या स्टेटमेंट सही है कि गलत? दूसरा, it is issue jointly by Concern Worldwide and World, यदि आपसे कहा जाए हंगर लाइफ, यदि आपसे कहा जाए क्या इसको कंसर्न वर्ल्ड वाइड नाम की संस्था जारी करती है? तीसरा सवाल है बेलारूस, बोस्निया, ठीक है, यदि आपसे कहा जाए हर्जेगोविना, चिली और चाइना और क्रोएशिया, क्या यह टॉप 5 कंट्रियों में स्थान बनाए हैं ग्लोबल हंगर इंडेक्स में? तो बताइए इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा। आपको पता है अभी ग्लोबल हंगर इंडेक्स आई और उसमें भारत की रैंक जो है क्या है, तो आप लोग बोलना कि 107 जो है 121 देशों में भारत की रैंक है, ये भारत की रैंक है। दूसरा सवाल छोटे भाइयों यहाँ पर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यदि आपसे कहा जाए इस रैंक में पाकिस्तान की रैंक जो है ग्लोबल हंगर इंडेक्स में क्या है, बताइए राइट आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में, पाकिस्तान की रैंक क्या है, तो आप बोलना 99। यदि आपसे कहा जाए यहां पर श्रीलंका की रैंक क्या है हंगर इंडेक्स में, श्रीलंका की रैंक, तो आप बोलना 64। यदि आपसे कहा जाए बांग्लादेश की रैंक क्या है, तो आप बोलना 84। मतलब हमारे पड़ोसी मुल्क जो हैं उनकी रैंक जो है हमसे अच्छी है और हमारी रैंक जो है भुखमरी सूचकांक में इनसे भी बेकार है। तो ये याद रखना पाकिस्तान की रैंक जो है 99 रैंक है टोटल 121 देशों में। और बेलारूस जो है ये सबसे बढ़िया, फिर बोस्निया, फिर यदि आपसे कहा जाए हर्जेगोविना, फिर चिली और फिर China. Next, all of above मतलब इसका राइट आंसर होगा, सारे स्टेटमेंट सही हैं। Next question, Dachigam national park जो है जो कि जम्मू कश्मीर में पड़ता है, कहां पर पड़ता है? जम्मू कश्मीर में पड़ता है। इनमें से कौन से एक यदि आपसे कहा जाए जीव के लिए जाना जाता है Dachigam national park, right answer दें।
Dachigam national park, right answer दें। सेशन को एक बार जरूर शेयर कर दें ताकि आपके अन्य दोस्त भी क्लास में आ जाएं। और इतना पता है बेरुखी ना दिखाएं कि आप शेयर करने के मामले में बिल्कुल इतनी लापरवाही बरत रहे हैं, जब आपको पता है कि डेली सेशन 2 बजे होना है, यह टाइमिंग चेंज हो चुकी है, 12 बजे की बजाय अब 2 बजे सेशन होगा, तो आप सब लोग क्लास में उपस्थित क्यों नहीं होते हैं? दचीग्राम जो है यदि आपसे कहा जाए नेशनल पार्क जो है ये जम्मू कश्मीर में पड़ता है, राइट आंसर दें। तो दचीग्राम नेशनल पार्क जो है किसके लिए फेमस है? तो बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं, हंगुल के लिए फेमस है। यदि आपसे कहा जाए किसके लिए, हंगुल के लिए, तो हंगुल यदि आपसे कहा जाए कश्मीरी महामृग जो है इसके लिए फेमस है, आपको याद रखना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, आपके करंट के समाचार पत्रों में पूछा जाएगा। अगला जो है यदि आपसे कहा जाए किस्त, यदि आपसे कहा जाए किश्तवाड़ जो है नेशनल पार्क कहां पर पड़ता है, तो आप बोलेगा जम्मू कश्मीर में पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, in which state of India prime minister laid the foundation stone of Maharaja Suheldev? यदि आपसे कहा जाए प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा सुहेलदेव की प्रतिमा का इनॉग्रेशन किया गया था और साथ ही साथ चित्तौड़ा लेक का उद्घाटन किया गया था, ये किस राज्य में संबंध है? चित्तौड़ा झील जो है इसका भी उद्घाटन किया गया है। या यदि आपसे कहा जाए इसी चित्तौड़ा लेक का नाम जो है अष्टवक्रा लेक नाम दिया गया है, अष्टवक्रा लेक, इसका उद्घाटन पीएम मोदी ने किया था। अष्टवक्रा लेक जो है भारत के किस राज्य में पड़ती है? राइट आंसर दें। अष्टवक्रा लेक, वेरी गुड, तो बिल्कुल सही, यूपी के बहराइच डिस्ट्रिक्ट, चित्तौड़ा लेक और यदि आपसे कहा अष्टवक्रा लेक, और यहीं पर जो है सुहेलदेव की प्रतिमा का इनॉग्रेशन भी किया गया है। Next, first UT of India, यदि आपसे कहा जाए वो पहला यूटी है जो 100% क्या हो चुका है, सोलर एनर्जी युक्त हो चुका है। अब पहला यूटी जो है कौन सा है जो 100% ऑर्गेनिक हो चुका है? ये सवाल भी आपकी इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में आएगा। फर्स्ट यूटी, यूटी का मतलब केंद्र शासित प्रदेश जो 100% सोलर एनर्जी वाला हो चुका है। आंसर दें। 100% सौर ऊर्जा पे चलने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? बिल्कुल सही, दीव, दमन और दीव, दमन और दीव। और 100% यदि आपसे कहा जाए ऑर्गेनिक यूटी कौन सा हो गया है, तो आप बोलना लक्षद्वीप। नेक्स्ट, Where is the world largest museum of Harappa culture being developed? यदि आपसे कहा जाए हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा म्यूजियम जो है कहां पर बनाया जा रहा है, तो आप बोलिएगा राखीगढ़ी में। कहां पर? राखीगढ़ी, हरियाणा में। राखीगढ़ी के अलावा यदि आपसे कहा जाए बनावली जो है ये भी आपका हरियाणा में पड़ता है, जो कि इंडस वैली सिविलाइजेशन की साइट है। दूसरा सवाल जो महत्वपूर्ण यहां पर बनता है, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट, राखीगढ़ी और बनावली दोनों के दोनों हरियाणा में और सबसे बड़ा म्यूजियम जो है राखीगढ़ी में बनाया गया है। अगला फर्स्ट जो है सीएनजी टर्मिनल, यदि आपसे कहा to come up in which Indian state, Bharat में पहला यदि आपसे कहा जाए सीएनजी टर्मिनल जो है कहां पर बनाया गया है, तो राइट आंसर दीजिए। भारत का पहला सीएनजी टर्मिनल, तो बिल्कुल सही गुजरात में। गुजरात में कहां पर, तो आप बोलिएगा भावनगर में। ये क्वेश्चन इस टाइप से भी आएगा, मैंने एक बार ये क्वेश्चन कराया है, तो भावनगर आपको याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, महात्मा गांधी यदि आपसे कहा जाए रूरल इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट पार्क जो है 2 अक्टूबर 2022 को जो है बनाया गया है। मतलब महात्मा गांधी के नाम पर रूरल इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट पार्क जो है गांधी जी की जयंती पे बनाया गया है, जो कि पार्क क्या करेगा, एम्प्लॉयमेंट को लेकर के इनकम फॉर रूरल फैमिलीज के लिए काम करेगा। मतलब गरीब ग्रामीण गरीब परिवारों को रोजगार और धन के साधन को उपलब्ध करने के लिए जो है गांधी जयंती पर महात्मा गांधी जो है Mahatma Gandhi rural industrial park बनाए गए हैं। महात्मा गांधी के नाम पर रूरल इंडस्ट्रियल पार्क कहां पर बनाए गए हैं, तो छत्तीसगढ़ राज्य की ये महत्वपूर्ण स्कीम है। छत्तीसगढ़ राज्य के सीएम कौन है, भूपेश बघेल, और उन्होंने जो है भूपेश बघेल साहब ने जो है इस प्रकार की स्कीम को जो है लॉन्च किया है। भूपेश बघेल का नाम भी याद रखिएगा। Next question, in which state UT is India's first night sky sanctuary? यदि आपसे कहा जाए being set up located as a part of Changthang, यदि आपसे कहा जाए वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भारत में, यदि आपसे कहा जाए चांगथांग, ये क्वेश्चन ध्यान देना, चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां पर पड़ती है, और वहीं पर पहला जो है यदि आपसे कहा जाए नाइट स्काई सेंचुरी बनाई जा रही है। भारत की नाइट स्काई सेंचुरी जो है कहां पर बनाई जा रही है, तो लद्दाख में बनाई जा रही है। अच्छा, यदि आपसे कहा जाए भारत का सबसे बड़ा लार्जेस्ट सफारी पार्क जो है कहां पर बनाया जा रहा है, ये तो नाइट स्काई सेंचुरी है, लार्जेस्ट सफारी पार्क जो है कहां पर बनाया जा रहा है, तो आप बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं, हरियाणा में बनाया जा रहा है। तो ये सवाल भी आपका इंपॉर्टेंट है और ऊपर वाला प्रश्न जो मैंने समझाया वह भी इंपॉर्टेंट है कि किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पर नाइट स्काई सेंचुरी बनाई गई, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, यदि आपसे कहा जाए वुमेन एशिया कप 2022 जो है इंडिया ने यह टाइटल जीता है किस टीम को हरा करके, यदि आपसे कहा जाए अभी जो है इंडिया ने वुमेन एशिया कप को 7वीं बार जीता है, जो कि बांग्लादेश में हो रहा था। बांग्लादेश में हो चल रहे वुमेन एशिया कप कहां पर हुआ है, तो ये जरूर याद रखना, वुमेन एशिया कप जो है 2022 में कहां पर हुआ वुमेन एशिया कप, तो बांग्लादेश में हुआ। पहला सवाल तो यही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। दूसरा सवाल ये बनेगा कि इसको जीता किसने, तो इंडिया ने जीता। किसे हराकर जीता है, तो आप बोलना श्रीलंका को हराकर जीता है। और आपको बता दें इंडिया ने जो है वुमेन एशिया कप जो है कितने बार जीता है, ये सवाल भी इंपॉर्टेंट है। इसी से वो वुमेन एशिया कप जो है कितनी बार भारत ने जीता है वुमेन एशिया कप, तो आप बोला 7 टाइम विनर रहा है, मतलब इंडिया 7 बार जो है वुमेन एशिया कप जो है जीता हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, यदि आपसे कहा जाए कि our great national park, ये एक डॉक्यूमेंट्री है जो कि नेटफ्लिक्स ने चलाई गई है। Our great national park ये डॉक्यूमेंट्री जो है who was honoured with the Emmy award, Emmy award for, ठीक है, यदि आपसे कहा narration the Netflix documentary series our national park, ये जो सीरीज है किसने लॉन्च की है, किसको अभी हाल ही में एमी पुरस्कार से नामित किया गया ग्रेट नेशनल पार्क्स नाम की सीरीज लिखने के लिए, ठीक है, सीरीज बनाने के लिए, तो आप बोलना बराक ओबामा। बराक ओबामा जो है इन्होंने जो है यदि आपसे कहा जाए यही है, और इन्होंने जो है प्रॉमिस्ड लैंड नाम की पुस्तक भी लिखी थी कुछ समय पहले। अवर यदि आपसे कहा जाए our great national park जो है बराक ओबामा के द्वारा सीरीज जो है ये जो है बनाई गई है, डॉक्यूमेंट्री सीरीज। अब दूसरा सवाल यहाँ पे बढ़ता है कि दुनिया का वर्ल्ड का ओल्डेस्ट नेशनल पार्क कहाँ पर पड़ता है, ये सवाल भी आता है, वर्ल्ड का ओल्डेस्ट नेशनल पार्क कहाँ पर पड़ता है, तो आप बोलिएगा येलो स्टोन नेशनल पार्क। और ये येलो स्टोन नेशनल पार्क कहाँ पर है छोटे भाइयों, तो आप बोलना ये जो है यूएसए में पड़ता है। तो अवर यदि आपसे कहा जाए ग्रेट नेशनल पार्क करके डॉक्यूमेंट्री किसने बनाई है, बराक ओबामा ने बनाई है। अगला सवाल यहाँ पर, which one of the following national park a climate that varies from, यदि आपसे कहा tropical to sub tropical and temperate and Arctic, यहाँ पर जो है वनस्पतियां पाई जाती हैं। कौन सा भारत का ऐसा नेशनल पार्क है जहां पर उष्णकटिबंधीय और सब ट्रॉपिकल उपोष्णकटिबंधीय, टेम्परेट यदि आपसे कहा जाए उपोष्ण, और यदि आपसे कहा जाए आर्कटिक जो है जलवायु पाई जाती है। कौन सा ऐसा नेशनल पार्क है जहां पर ये सारी जो जलवायु जो है देखने को मिलती है, तो आप बोलना एक नेशनल पार्क है और वह कौन सा है, तो आप बोलना यह नामदफा, ठीक है, नामदफा नेशनल पार्क। कहां पर पड़ता है छोटे भाइयों ये नामदफा नेशनल पार्क, तो अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है। और ये एकमात्र नेशनल पार्क है जहां पर जो है ट्रॉपिकल उष्ण भी मौसम देखने को मिलता है, सब ट्रॉपिकल भी देखने को मिलता है, टेम्परेट भी देखने को मिलता है और आर्कटिक देखने को मिलता है। वहीं नंदा देवी जो नेशनल पार्क है उत्तराखंड में पड़ता है, ये भारत का एकमात्र जो है यदि आपसे कहा जाए फर्स्ट जो है एल्पाइन एंड टुंड्रा यदि आपसे कहा जाए क्लाइमेट को यहाँ पर देखा जाता है। नियोरा वैली नेशनल पार्क जो है कहाँ पर पड़ती है, तो आपको पता है नियोरा वैली जो है वेस्ट बंगाल में पड़ता है। Neora valley national park जो है कहाँ पर पड़ता है, तो आप बोलिएगा बिल्कुल सही आंसर वेस्ट बंगाल में पड़ता है। और कंचनजंगा नेशनल पार्क जो है एकमात्र नेशनल पार्क जो है जो बहुत ही फेमस है अपने क्लाइमेट के साथ जो है बाय वहाँ का जो सांस्कृतिक परिवेश है उसके लिए, तो ये जो है सिक्किम में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल यहाँ पर, नेशनल आइकॉन जो है किसे डिक्लेयर किया गया है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा जो है अभी हाल ही में नेशनल आइकॉन जो है किसे डिक्लेयर किया गया है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के इस समय जो चीफ है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो कौन है? राजीव कुमार साहब। इस समय देश में 25th number के जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं।
राजीव कुमार, राजीव कुमार। और आप बताइए नेशनल आइकॉन जो है इन्होंने किसे डिक्लेयर किया है? तो आप याद रखना पंकज त्रिपाठी को। क्लियर अभिनव साहब, पंकज त्रिपाठी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल पे चलते हैं फटाफट। चौथा जो है हेली इंडिया समिट जो है 2022 कहां पर हुआ है? भारत में हेली हब जो है कहां पर बनाया गया है? हेली हब जो है यदि आपसे पूछा जाए तो आप बोलेंगे हेली हब जो है हरियाणा में बनाया गया है। हरियाणा में कहां पर? गुरुग्राम में बनाया गया है। लेकिन हेली इंडिया समिट जो है चौथी कहां पर हुई है हेलीकॉप्टर को लेकर के? तो आप बोलना जम्मू कश्मीर में जो है हेली इंडिया समिट जो है अभी हाल ही में की गई है। जम्मू कश्मीर में लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? तो आपको यह भी याद रखना है मनोज सिन्हा साहब हैं। कौन है? इनका नाम है मनोज सिन्हा साहब। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। इनमें से यदि आपसे कहा कुछ पर्सन है और उनसे रिलेटेड फील्ड है, क्या प्रिंस चार्ल्स थर्ड जो है अब न्यू जो है किंग हुए हैं यूके के? आपको पता है एलिजाबेथ जो थी ब्रिटिश महारानी थी एलिजाबेथ सेकेंड, उनके जाने के बाद क्या प्रिंस चार्ल्स थर्ड को जो है ब्रिटेन का नया राजा बनाया गया है? मोहम्मद बिन सलमान जो है क्या ये जो है सऊदी अरब के जो है, सऊदी अरब के जो है प्रिंस बनाए गए हैं, मतलब कि वहां के प्रधानमंत्री बने हैं, सऊदी अरब के पीएम बने हैं मोहम्मद बिन सलमान। विलियम रूटो जो है क्या ये केन्या जो है, केन्या जिसकी राजधानी जो है यदि आपसे कहा जाए नैरोबी पड़ती है, क्या उसके ये हेड बनाए गए, राष्ट्रपति बनाए गए हैं? तो राइट आंसर देना। ठीक है, इनमें से सही चुनाव करें, ये गलत कौन सा है उसको हटाएं। तो आपको बिल्कुल सही, प्रिंस चार्ल्स थर्ड जो है इस समय ब्रिटेन के राजा हैं, मोहम्मद बिन सलमान जो है ये सऊदी प्रिंस हैं, विलियम रूटो जो है ये केन्या के जो है यदि आपसे कहा जाए अभी हाल ही में केन्या के जो है राष्ट्रपति बनाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। सत्यनिष्ठा ऐप जो है किस राज्य सरकार ने जो है अपनी पुलिस की सहायता के लिए जो है लॉन्च किया है? ठीक है, तो आप बताइए और उस राज्य के नए सीएम का नाम भी बताइए। तो आप बोलना हिमाचल प्रदेश, और यहां पर जो है सुखविंदर सिंह सक्खू जो है यहां पर जो है नए हेड बनाए गए हैं, सीएम है, न्यू सीएम। ठीक है, और ये स्कीम जो है निष्ठा स्कीम यहीं की है। यदि आपसे कहा जाए सौर कृषि आजीविका योजना जो है, मतलब सौर कृषि आजीविका योजना जो है किस राज्य सरकार ने शुरू की है? सौर कृषि, क्या आप खेतों में जो है सौर ऊर्जा का प्रयोग करके सौर कृषि आजीविका योजना जो है यह स्कीम जो है किस राज्य से संबंध रखती है? तो राजस्थान से है। और अशोक गहलोत सरकार जो है यहाँ पर अशोक गहलोत जो है यहाँ के सीएम है। गवर्नर जो है कौन है? तो कलराज मिश्रा है। नेक्स्ट, अगला सवाल।
Archaeological survey of India ASI जो कि इसकी स्थापना 1861 में हुई थी, हेडक्वार्टर जो है दिल्ली में पड़ता है। और ASI के चीफ कौन है तो इनका नाम भी याद रखना, ठीक है। यदि आपसे कहा जाए फर्स्ट चीफ कौन थे तो अलेक्जेंडर, यदि आपसे कहा जाए कनिंघम साहब ने इसको बनाया हुआ था। और अभी हाल ही में ASI के चीफ कौन है, वी विद्यापति हैं। वर्ल्ड का लार्जेस्ट यदि आपसे कहा जाए बराह स्टैचू जो है पाया गया है, किस एक नेशनल पार्क या टाइगर रिजर्व में बराह स्टैचू को पाया गया है? राइट आंसर दें। बिल्कुल सही, तो आप बोलना Bandhavgarh tiger reserve. Bandhavgarh tiger reserve जो है कहां पर पड़ता है? आप लोग राइट आंसर दें बांधवगढ़, तो आप बोलना ये एमपी में पड़ता है। और यहीं पर जो है वराह स्टैचू को जो है देखा गया है, मतलब कि पाया गया है और ASI ने इसको ढूंढ निकाला है, वराह मूर्ति जो है। पाके जो है यदि आपसे कहा जाए कहां पर पड़ता है तो अरुणाचल में पड़ता है पाके। मानस कहां पे पड़ता है तो असम में पड़ता है। काजीरंगा टाइगर रिजर्व जो है कहां पर पड़ता है तो आप बोलिएगा असम में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, अगला सवाल। यदि आपसे कहा जाए फिफ्थ जो है इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो है उसको लेकर के मीटिंग जो है अक्टूबर के महीने पर हुई है। अंतर्राष्ट्रीय सोलर संगठन की कौन सी मीटिंग हुई? पांचवी मीटिंग हुई है। सवाल यहां पर है छोटे भाइयों कि ये इंटरनेशनल सोलर अलायंस की मीटिंग कहां पर हुई है तो आप बोलना नई दिल्ली में हुई है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस का यदि आपसे कहा जाए कब गठन हुआ था, 2015 में हुआ था। ISA जो है इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर कहाँ है तो आप बोलिएगा गुरुग्राम में पड़ता है। एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसका हेडक्वार्टर भारत में है। इसके चीफ कौन है तो उनका नाम है अजय माथुर। यदि आपसे कहा जाए इस समय ASI की इंटरनेशनल सोलर अलायंस के चीफ कौन है तो आप बोलना अजय माथुर जी। यदि आपसे कहा जाए 360 डिग्री जो है कंपास नाम का जो है न्यूज़पेपर जर्नल जो है किसने लॉन्च किया है, इन्होंने ही लॉन्च किया था। Next question, sustainable monuments development summit जो है यदि आपसे कहा जाए कौन सा एडिशन हुआ, पहली बात जान लेना सस्टेनेबल माउंटेन को लेकर के जो है समिट जो है ये कौन सा एडिशन हुआ है तो आप लोग ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि 11वां एडिशन हुआ है। सस्टेनेबल मॉन्यूमेंट समिट जो है इसका 11वां एडिशन जो है कहां पर हुआ है, राइट आंसर दो, तो आप बोलना लेह लद्दाख में हुआ है। और यहां पर यदि आपसे कहा जाए आर.के. माथुर, राधाकृष्ण माथुर जो है यहाँ के क्या है, लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। जब से बना है ये नया यूटी तो यही जो है लेफ्टिनेंट गवर्नर रहे हैं। तो इंपॉर्टेंट सवाल ये भी है, सस्टेनेबल मॉन्यूमेंट समिट जो है कहां पर हुआ है, लेह लद्दाख में हुआ है, याद रखिएगा। Next question, university of forest जो है एक्ट जो है लॉन्च किया गया। और यह बता दें यूनिवर्सिटी ऑफ फॉरेस्ट इंडिया की पहली फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी जो है UOF university of forest act जो है बनाया गया। और पहली फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी जो है कहां पर बनाई जा रही है तो आप बोलिएगा इसका राइट आंसर तेलंगाना। तेलंगाना के सीएम जो है कौन है तो आप बोलना के चंद्रशेखर राव साहब हैं। और यदि आपसे कहा जाए तेलंगाना के गवर्नर कौन है तो तमिल साई सुंदरराजन है, ठीक है, तमिल साई सुंदरराजन है। हैदराबाद यहाँ का जो है हाई कोर्ट है और हैदराबाद ही जो है राजधानी है, तमिल साई सुंदरराजन। और तमिल साई सुंदरराजन पे क्वेश्चन ये भी इस बार सीजन में पूछा गया कि ये इस समय कहाँ के हैं तो आप बोलना पुडुचेरी के भी पुडुचेरी के भी ये जो है लेफ्टिनेंट गवर्नर है। ये सवाल भी एक शिफ्ट में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, अगले सवाल पे, ठीक है। Where did prime minister Narendra Modi inaugurate the first phase of, यदि आपसे कहा जाए महाकाल, ठीक है, लोक प्रोजेक्ट, यदि आपसे कहा जाए महाकाल को लेकर के एक लोक परियोजना शुरू की गई कहां पर, तो आप बोलिए महाकाल जो है उज्जैन में पड़ता है। और यदि आपसे ये सवाल पूछा जाता है किस नदी के किनारे है, तो आप बोलना ये क्षिप्रा रिवर के किनारे जो है महाकाल की नगरी स्थित है। नासिक कहां पर स्थित है, तो आप बोलना गोदावरी रिवर के किनारे की, गोदावरी नदी के किनारे जो है ये जो है नासिक शहर स्थित है। हरिद्वार जो है गंगा नदी के किनारे स्थित है। केदारनाथ जो है, ये सवाल भी आपको पिछली बार पूछा गया है, तो मंदाकिनी रिवर के किनारे जो है स्थित है। ऐसे सवाल भी आपकी परीक्षाओं में आए हैं, तो आपको ध्यान देना है गंगा रिवर, ठीक है, गंगा रिवर के किनारे ये हरिद्वार है, ठीक है। इंपॉर्टेंट सवाल है, केदारनाथ से कौन सी नदी निकलती है, तो मंदाकिनी नदी निकलती है। और क्षिप्रा किसकी सहायक नदी है, तो आप बोलिएगा चंबल नदी में जाकर के अपने जल को विलीन करती है। और चंबल रिवर जो है किसकी सहायक नदी है, चंबल नदी जो है यमुना रिवर की एटा के पास में सहायक नदी के रूप में जानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, हाँ, बद्रीनाथ से अलकनंदा, मंदाकिनी जो है केदारनाथ से निकली है, तो ये इंपॉर्टेंट है। ये सवाल सीजीएल पूछ चुका है, इसलिए मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया। अगला सवाल यहाँ पर, which of the following national park has, यदि आपसे स्टार्टेड यूज ऑफ ड्रोन, ठीक है, फॉर अनमैन्ड, यदि आपसे कहा जाए aerial vehicle wild life management को लेकर के, जीवों के प्रबंधन को लेकर के अभी हाल ही में किस एक टाइगर रिजर्व में जो है हवाई वाहन ड्रोन का जो है प्रयोग किया गया है, तो राइट आंसर देना। तो आप बोलना यहां पर जिम कॉर्बेट में जो है शुरू किया गया है, जिम कॉर्बेट। और इसके अलावा काजीरंगा, काजीरंगा नेशनल पार्क में। बांदीपुर ये कहां पर पड़ता है, कर्नाटक में पड़ता है। काजीरंगा कहां पर पड़ता है, असम में पड़ता है। जिम कॉर्बेट कहां पर पड़ता है, तो उत्तराखंड में पड़ता है। रणथंभौर कहां पर पड़ता है, तो राजस्थान में पड़ता है, रणथंभौर टाइगर रिजर्व। और पेरियार टाइगर रिजर्व जो है कहां पर पड़ता है, तो आपका केरल में पड़ता है। तो आपसे पूछा जाए कि जिम कॉर्बेट में जो है ये ड्रोन से, अनमैन्ड एयर व्हीकल से जो है निगरानी रखने की जिम्मेदारी जो है दी गई है। अगला सवाल यहाँ पर, ठीक है, यूनियन मिनिस्टर ऑफ एनवायरमेंट यदि आपसे कहा जाए फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज जो है भूपेंद्र सिंह यादव जी जो हैं, फर्स्ट जो है national conference of sustainable coastal management, sustainable coastal management को लेकर के सम्मेलन का आयोजन किया गया है। यह सम्मेलन कहां पर हुआ है, मतलब कि भारतीय सम्मेलन ये पहला हुआ है सतत तटीय प्रबंधन को लेकर के जो है, मतलब कि जो हमारा कोस्टल है उसके प्रबंधन को लेकर के सम्मेलन हुआ है, कहां पर हुआ है। और हमारा कोस्टल एरिया कितना है, तो आपको पता 7516 किलोमीटर, 7516 किलोमीटर, इसको लेकर के सम्मेलन हुआ है कहां पर, तो आप बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं भुवनेश्वर में। भुवनेश्वर में ही यदि आपसे कहा जाए अभी हाल ही में करंट में भुवनेश्वर में ही नवीन पटनायक साहब जो यहां पर हैं, नवीन पटनायक साहब, उनके द्वारा जो है अभी हाल ही में जो है हॉकी वर्ल्ड कप ट्रॉफी का जो है इनोग्रेशन किया गया है। हॉकी वर्ल्ड कप ट्रॉफी का इनोग्रेशन जो है यदि आपसे कहा जाए किसने किया है, इनोग्रेटेड बाय, तो आप बोलना नवीन पटनायक साहब ने। कहां से? भुवनेश्वर में किया है। भुवनेश्वर ही भारत का पहला शहर है जो कि 100% यदि आपसे कहा जाए कोविड जो है वैक्सीन जो है, यदि आपसे कहा जाए कोविड-19 वैक्सीन जो है कवरेज प्राप्त किया था, ठीक है, भुवनेश्वर शहर। इंदौर आपको पता ही, इंदौर शहर काफी फेमस है, प्रवासी भारतीय दिवस जो है यहीं पर मनाया जाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, on the occasion of 120 birth anniversary, यदि आपसे कहा जाए स्टैचू ऑफ, यदि आपसे कहा जाए 15 फीट की जो है अभी हाल ही में प्रतिमा जो है होम मिनिस्टर अमित शाह जी ने इनोग्रेट की है। कहां पर? सीताब दियारा बिहार में, जो कि सारण डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, सीताब दियारा में। आप बताइए कि 15 फीट की स्टैचू को जो है अभी हाल ही में किसके बर्थडे पर अमित शाह जी ने जो है सारण जिले बिहार में इनोग्रेट किया है? तो आपको पता है 11 अक्टूबर को भारत के एक महान शख्सियत का बर्थडे होता है। 11 अक्टूबर को ही अमिताभ बच्चन जी का बर्थडे होता है, 11 अक्टूबर को ही जयप्रकाश नारायण का बर्थडे होता है और 11 अक्टूबर को ही प्रकाश पांडे जी का बर्थडे होता है। तो ये तारीख जो है आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, अगला सवाल यहां पर, who is the, यदि आपसे कहा जाए यहां पर अपॉइंटमेंट जो कि करेक्टली मैच है, अमित जी का बर्थडे और जेपी जी का बर्थडे, जयप्रकाश नारायण का आपको याद ही रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Who is the, यदि आपसे कहा जाए रिसेंट अपॉइंटेड पर्सन, यदि आपसे कहा जाए और रिलेवेंट फील्ड, आप बताइए यहां पर एक पर्सन है जॉ, ठीक है, मैनुअल, ठीक है, रिंको, यदि आपसे कहा जाए गोकलेव रिंको, ठीक है, जोजाओ मैनुअल गोकलेवेश, ठीक है, रेंको, ठीक है, रेंको। आप बताइए किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो ये राष्ट्रपति जो है अंगोला के राष्ट्रपति बने, it is true. Dilip Tikri जो है प्रेसिडेंट ऑफ हॉकी इंडिया, क्या यह दिलीप तिकरी को ही अभी हाल ही में हॉकी इंडिया का प्रेसिडेंट बनाया गया, it is true और नॉट. और जॉर्जिया यदि आपसे कहा जाए मिलोनी जो है, ये इटली जो देश है उसकी पहली महिला जो है जॉर्जिया मेलोनी जो है ये पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है, it is true और नॉट. तो आप बताइए इनमें से कौन स्टेटमेंट सही है। वेरी गुड छोटे भाइयों, ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ें, ठीक है। जॉर्जिया मेलोनी ये जो है इटली की पहली महिला राष्ट्रपति हैं। दिलीप तिकरी जो है मैंने आपको बताया था ये हॉकी इंडिया है, हॉकी वर्ल्ड कप का आयोजन भी भारत में हो रहा है, उसके हेड बनाए गए हैं। अंगोला जो देश है उसके नए हेड जो है रिंको बने हैं, जोआओ मैनुअल, ठीक है, यदि आपसे कहा जाए गोकालवेश रिंको, इनका नाम भी आपको रखना है। तो ऑल ऑफ एबव जो है करेक्ट है, आपको तीन नाम और पता चले। अगला जो है यदि आपसे कहा जाए पचरंग चोला पहन सखीरे, इस महत्वपूर्ण पुस्तक के लिए जो है बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। पचरंग चोला पहन सखीरे, और ये 32वां बिहारी पुरस्कार जो है किसे दिया गया है? और 31वां बिहारी पुरस्कार जो है यदि आपसे कहा जाए 31वां बिहारी पुरस्कार भी दिया गया है किसे, तो आप बोलना मधु कंकरिया को दिया गया है। 32वां जो है बिहारी सम्मान जो है किसे दिया गया है? राइट आंसर दें। और केके बिरला फाउंडेशन के द्वारा यह महत्वपूर्ण सम्मान जो है हर वर्ष दिया जाता है। जैसे आपको पता है सरस्वती सम्मान, ठीक है, यदि आपसे कहा जाए व्यास सम्मान, लिटरेचर के लिए दिए जाते हैं। सरस्वती सम्मान कई बार आपकी परीक्षाओं में आते हैं। व्यास सम्मान, ये सारे सम्मान जो है कौन देता है? गिवन बाई तो के के बिरला फाउंडेशन। याद रखना के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा जो है ये सम्मान जो है दिए जाते हैं, के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा। और इस बार किसे दिया गया है? तो माधव हाड़ा जी को जो है दिया गया है, माधव हाड़ा। अगला सवाल, which country has become the world largest sugar, यदि आपसे कहा जाए प्रोड्यूसर कंट्री, आप बताइए दुनिया में सबसे ज्यादा चीनी के उत्पादन के साथ साथ चीनी का उपयोग करने में जो है नंबर 1 कंट्री जो है कौन सा है? राइट आंसर दें। बिल्कुल सही, तो आप बोला इंडिया। इंडिया में देखो ये याद रखना, जूट, जूट में भी पूरे वर्ल्ड में इंडिया नंबर 1 चुका है। जूट के साथ साथ यदि आपसे कहा दूध, दाल, चीनी, जूट, दूध, दाल, चीनी और मसाले और केला। नेक्स्ट, which country was, यदि आपसे इन सब में इंडिया उत्पादन में नंबर 1 है, याद रखना इन सब में वर्ल्ड में यदि आपसे कहा जाए वर्ल्ड में लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है इंडिया, डाटा याद कर लेना। यदि आपसे कहा जाए वुमेन बास्केटबॉल जो है, यदि आपसे कहा जाए वर्ल्ड कप हुआ था 2022, इसको जीता किसने है? वर्ल्ड बास्केटबॉल वर्ल्ड कप जो है किस देश ने जीता है बास्केटबॉल को लेकर के वर्ल्ड कप? तो ये हुआ था ऑस्ट्रेलिया में। यदि आपसे कहा जाए बास्केटबॉल वर्ल्ड कप का आयोजन कहां पर हुआ था, तो आप बोलिएगा ऑस्ट्रेलिया में हुआ था। अब इस बास्केटबॉल वर्ल्ड कप को जीता किसने है, सवाल ये महत्वपूर्ण है, जीता किसने है? तो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हो छोटे भाई, जीतने वाले देश का नाम है यदि आपसे कहा जाए यूएसए। किससे हराया है? तो आप बोलना चाइना को हरा करके, चाइना हारा है और यूएसए जीता है। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है? काजीरंगा नेशनल पार्क क्या असम में पड़ता है? It is true और नॉट, ठीक है। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क क्या उत्तराखंड में पड़ता है? It is true और नॉट, ठीक है। बांदीपुर टाइगर रिजर्व जो है तमिलनाडु में पड़ता है, it is true और not. Sanjay national park जो है मध्य प्रदेश में पड़ता है, it is true और नॉट। तो ये बांदीपुर जो है ये कहां पर पड़ता है? कर्नाटक में पड़ता है। यही वाला जो है तीसरा ही गलत था। नेक्स्ट, Which state assembly passed a international, यदि आपसे कहा जाए बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी, यदि आपसे कहा जाए भारत में अंतर्राष्ट्रीय बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी जो है किस राज्य में विधेयक पारित करके जो है बनाई जा रही है? किस राज्य की विधानसभा में अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए एक विधेयक पारित किया गया है? राइट आंसर दें, गलत आंसर दे रहे हो सभी लोग। त्रिपुरा में, त्रिपुरा की राजधानी यदि आपसे कहा जाए क्या है तो अगरतला है। त्रिपुरा के नए सीएम जो है उनका नाम भी बताएं, और त्रिपुरा के गवर्नर जो हैं हरिबाबू खंभापति हैं। सीएम का नाम बताएं त्रिपुरा के। त्रिपुरा में ही हर साल एक त्यौहार होता है और अभी दिसंबर के पहले जो है चर्चा में था खर्ची पूजा। खर्ची पूजा फेस्टिवल कहाँ का है तो आप बोलिएगा त्रिपुरा का ही है। बहुत ठंड है यार आज, दिल्ली में तो बिल्कुल गलन पड़ने लगी यार, मतलब आप जाने की जरूरत नहीं आप सबको हिल स्टेशन आइए, दिल्ली घूमिए, ठंड का महसूस करिए ठंड को। मनीषा है। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है करेक्टली मैच है? From India Gate to Rashtrapati Bhavan, यदि आपसे कहा जाए called a Central Vista Avenue, ठीक है। इट यदि आपसे कहा जाए was also called a Rajpath, अब राजपथ की जगह इसका नाम कर्तव्य पथ भी कर दिया गया है। क्या पहला स्टेटमेंट सही है कि इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन तक का जो भी एरिया है उसको सेंट्रल विस्टा एवेन्यू के रूप में कहते हैं, इसे राजपथ भी कहा जाता है। राजपथ यदि आपसे कहा जाए नाम बदल करके कर्तव्य पथ कर दिया गया है, ठीक है। यदि आपसे कहा जाए कर्तव्य पथ, साथ ही साथ इसका उद्घाटन पीएम मोदी ने किया है। क्या ये सारे स्टेटमेंट सही हैं? ये सारे गलत हैं, तो आप बोलिए सारे स्टेटमेंट सही हैं। अभी हाल ही में यदि आपसे कहा जाए सेंट्रल विस्टा प्रोग्राम जो है किससे संबंध रखता है, तो आप बोलना कि भारत में राजधानी जो है सेंट्रल विस्टा यदि आपसे कहा जाए प्रोग्राम जो है किससे संबंध रखता है, तो आप बोलना नई संसद भवन, ठीक है, राष्ट्रपति भवन के विभिन्न प्रकार के रेजुवेनेशन से संबंध रखता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, हमार बेटी हमार मान जो है ये जो है एक कैंपेन शुरू की गई है खास करके वुमेन की सेफ्टी और इंपावरमेंट के लिए कि हमार बेटी हमार मान, ये कैंपेन जो है किस राज्य से संबंध रखती है? हमारी बेटी हमारे घर की पहचान, ये उत्तराखंड का था, और हमार बेटी हमार मान ये इनिशिएटिव कहाँ का है, तो नाम से ही आप शब्दों से समझ सकते हो छत्तीसगढ़ का। हमार बेटी हमार मान जो है ये भूपेश बघेल साहब ने जो है, भूपेश बघेल साहब ने जो है इस इनिशिएटिव को जो है लॉन्च किया है। In which city of India यदि आपसे कहा जाए 20 इंडिया में यदि आपसे कहा जाए 20वां एडिशन यदि आपसे कहा जाए ऑफ बायो एशिया ऑर्गेनाइज, यदि आपसे कहा जाए 24 से लेकर के 26 फरवरी 2023 में बायो एशिया समिट का आयोजन जो है कहां पर हो रहा है? 20वीं बायो एशिया समिट का आयोजन, तो आप बोलेगा हैदराबाद में हो रहा है। बायो एशिया समिट जो है कहां पर हो रही है? हैदराबाद में हो रही है। इंपॉर्टेंट है, हैदराबाद कहां पर पड़ता है तो आपको पता है तेलंगाना में पड़ता है। बैंगलोर मत मार देना, हैदराबाद में हो रही है। नेक्स्ट, Who has won the United Nation, यदि आपसे कहा जाए ह्यूमन राइट, यदि आपसे कहा जाए यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट, यदि आपसे कहा जाए एक अवार्ड है, ठीक है, यदि आपसे कहा जाए for refugee award United Nation, यदि आपसे कहा जाए high commission for refugee, UNHRC बोलते हैं, high commission for refugee. Nansen award जो है UNHCR ने दिया, नानसेन रिफ्यूजी अवार्ड किसे दिया गया? खास करके मोरल एंड पॉलिटिकल करेज के लिए दिया गया, किसे दिया गया है? तो आप बोलना एंजेला मार्केल को। यदि आपसे कहा जाए कहां से बिलोंग करती हैं, जर्मनी की जो है फॉर्मर चांसलर हैं, इनको दिया गया है। साथ ही साथ यूनेस्को का पीस प्राइज जो है किसे दिया गया है, वो भी इन्हीं को दिया गया है। इंटरनेशनल डेयरी फेडरेशन ऑफ, यदि आपसे कहा जाए वर्ल्ड डेयरी, यदि आपसे कहा जाए international dairy federation world dairy conference 2022 जो है कहां पर हुई है? हाँ, एक्स चांसलर हैं जर्मनी की, बताइए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा अंतरराष्ट्रीय डेयरी संघ विश्व डेयरी सम्मेलन जो है 2022 का उद्घाटन कहां पर किया गया? राइट आंसर दें। सब CHSL और CGL exam के लिए महत्वपूर्ण सवाल हैं, हीरो मत बनो, सभी लोग ध्यान से कर लो, मोस्ट इंपॉर्टेंट। और आप सबको पता है Unacademy के ऑफर का आज आखिरी दिन है, तो आप Unacademy के साथ जरूर जुड़ें। वेरी गुड। तो आप बोलना ग्रेटर नोएडा, इसका राइट आंसर क्या है? ग्रेटर नोएडा। कहां पर? तो आप बोलना ग्रेटर नोएडा। यदि आपसे कहा जाए डेयरी को लेकर के एक अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन किया गया, वर्ल्ड डेयरी कॉन्फ्रेंस, कहां पर हुई है? ग्रेटर नोएडा में ही हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के द्वारा यदि आपसे कहा जाए, मतलब कि इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के द्वारा जो है rising star of the year का अवार्ड जो है 2021-22 किसे दिया गया है? किस वुमेन खिलाड़ी को जो है राइजिंग स्टार जो है डिक्लेयर किया गया है? राइट आंसर दें। बिल्कुल सही, मुमताज खान। और यदि आपसे कहा जाए कि प्लेयर ऑफ the year का अवार्ड जो है किसे दिया गया है? Player of the year, women player of the year का अवार्ड जो है किसे दिया गया है? तो उनका नाम क्या है? उनका नाम क्या है? हरमनजीत करके है नाम उनका, जो women player of the year बनी है। अरे यार वो कौन है? हरप्रीत, हरप्रीत कौर को दिया गया।
In order to promote and develop the ecosystem for, यदि आपसे कहा जाए film industry in the state, यदि आपसे कहा जाए and the boost the tourism economy, ठीक है, which state government India first state to cinematic tourism, यदि आपसे कहा जाए राज्य में फिल्म उद्योग को एक पारिस्थितिकी तंत्र को बढ़ावा देने के लिए, यदि आपसे कहा जाए पर्यटन अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए सिनेमाई पर्यटन नीति जो है उसकी घोषणा की गई है, किस राज्य में की गई है? सिनेमाई पर्यटन की घोषणा की गई है। राइट आंसर देना। राज्य में फिल्म उद्योग के लिए एक पारिस्थितिकी तंत्र को बढ़ावा देने और विकसित करने और पर्यटक अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य सरकार ने जो है सिनेमैटिक टूरिज्म को प्रमोट किया है? तो आपको इसका राइट आंसर क्या देना है? सिनेमैटिक टूरिज्म कौन प्रमोट कर रहा है? तो आपको याद रखना गुजरात, ठीक है, गुजरात ही यदि आपसे कहा जाए सिनेमैटिक टूरिज्म पॉलिसी जो है लॉन्च किया है सिनेमा को बढ़ावा देने के लिए। अगला सवाल, where has prime minister Narendra Modi, ठीक है, Lata Chowk developed in the name of Bharat Ratna Lata Mangeshkar, जिनको 2001 में आपको पता है भारत रत्न दिया गया था। कब दिया गया था? 2001 में। 93 बर्थडे एनिवर्सरी पर जो है लता चौक का उद्घाटन जो है कहां पर किया गया, किस शहर में जो है? म्यूजिक पॉलिसी मेघालय में है, टूरिज्म पॉलिसी भी इसने ही बनाई है गुजरात ने 2025 तक के लिए। यदि आपसे कहा जाए भारत रत्न लता मंगेशकर जिनको 2001 में जो है भारत रत्न दिया गया था, इनके नाम पर जो है अभी लता चौक का इनॉग्रेशन प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया है, कहां पर, किस शहर में? बिल्कुल सही, अयोध्या में। अयोध्या में अभी करंट में यदि आपसे कहा जाए स्टैचू ऑफ डिग्निटी भी बनाया गया है, और स्टैचू ऑफ डिग्निटी जो है किसका है? तो रामानुजाचार्य का ये जो है प्रतिमा का उद्घाटन किया गया है। वहीं पर लता चौक भी बनाया गया जिसका पीएम मोदी उद्घाटन किए थे। इन which state यदि आपसे कहा जाए Bharut village first village in the country to RO water available drinking every house, आप बताएं किस राज्य के गांव भरतौल गांव में सभी के लिए पीने के लिए आरओ युक्त पानी उपलब्ध किया गया है, ये किस राज्य में पड़ता है? तो आप बोलना भरतौल गांव भारत का पहला गांव है जो कि उत्तर प्रदेश के बरेली डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, जहां पर सभी के लिए जो है नलके से यदि आपसे कहा जाए आरओ वाटर सप्लाई किया जा रहा है। अगला सवाल यहां पर, who has become the first e commerce यदि आपसे कहा जाए company set up a solar farm in India, मतलब भारत में वह ई कॉमर्स कंपनी जो कि एक सोलर फार्म बना रहा है जिससे सोलर एनर्जी प्रोड्यूस करेगा, ये फार्म जो है कहां पर बनाया जा रहा है? तो आपको बता देता हूं, सोलर फार्म जो है राजस्थान में बनाया जा रहा है। और यही वो कंपनी है यदि आपसे कहा जाए अमेजॉन, ठीक है, जिसने आपको बता दें भारत में पहला जो है डिजिटल सेंटर भी बनाया था। और ये डिजिटल सेंटर भी सवाल आ चुका है, कहां पर बनाया गया? सूरत पे बनाया गया था। अमेजन के द्वारा जो है भारत में पहला डिजिटल सेंटर कहां पे बनाया गया? सूरत में बनाया गया। और पहला यदि आपसे कहा जाए first e commerce company to set up a solar farm, solar energy को लेकर के कि हम जो भी काम करेंगे सोलर एनर्जी से ही अपने काम को आगे बढ़ाएंगे, तो यह अमेजन ने किया। Next, Which of the following state has become the first state in the country to set up a modified bio village after Daspara village was successfully converted into a bio village? यदि आपसे कहा जाए दसपारा गांव को सफलतापूर्वक एक जैव गांव के रूप में बदलने के बाद निम्न में से कौन सा एक राज्य जो है अपने ज्यादातर गांवों को यदि आपसे कहा जाए जैव गांव स्थापित करने वाला देश का पहला राज्य बन चुका है और वो लगातार कोशिश कर रहा है कि मेरे गांव जो है और भी बायो विलेज जो है डिक्लेयर हो जाए, तो आपको बताए वो कौन सा राज्य है, तो आप बोलना त्रिपुरा। दसपारा त्रिपुरा में ही पड़ता है कि नागालैंड में पड़ता है? दसपारा त्रिपुरा में है कि नागालैंड में है? कंफ्यूज हो रहा हूं, आप लोग बताएं मुझे। मैंने कई बार तुम लोगों को पढ़ाया लेकिन मैं कंफ्यूज हो रहा हूं। दसपारा गांव जो है त्रिपुरा में है कि नागालैंड में है? त्रिपुरा में ही है। चलो वेरी गुड, मैं कंफ्यूज हो रहा था, मुझे लगा नागालैंड में है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, वो किशामा विलेज अलग है। अगला, इन which sport champion है, यदि आपसे कहा जाए ज्यूरिख, और यदि आपसे कहा जाए Neeraj Chopra become the first Indian to win a gold medal in javelin throw. आप बताइए कि नीरज चोपड़ा ने अभी हाल ही में ज्यूरिख में आयोजित होने वाले किस खेल में या चैंपियनशिप में जैवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीत करके जो है भारत के इतिहास में पहला नाम दर्ज किया है। उस खेल में आज तक जो है उस चैंपियनशिप में या उस गेम में कभी भी भारत को गोल्ड नहीं मिला है। कौन सा एक ऐसी ट्रॉफी है जहां पर ऐसा किया है इन्होंने? तो आप बोलना स्विट्जरलैंड में ज्यूरिख शहर में डायमंड लीग में यदि आपसे कहा जाए गोल्ड हासिल करके भारत के लिए जो है डायमंड लीग जो होती है लुसाने में, और वहां पर जो है भारत के लिए गोल्ड लाने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? नीरज चोपड़ा बने हैं। फर्स्ट इंडियन जो डायमंड लीग में जो है नीरज चोपड़ा, फर्स्ट इंडियन है जो कि नीरज चोपड़ा, आज तक कोई नहीं ला पाया था। अगला, which is the going become the first state in the country to draft a suicide, यदि आपसे कहा जाए प्रिवेंशन पॉलिसी। आप बताइए कि भारत का वह राज्य जिसने जो सुसाइड के केस होते हैं उनको आत्महत्या को कहीं ना कहीं मसौदे को लेकर के देश का पहला राज्य बना है कि हम भाई आत्महत्या के मामले को कैसे कम करें, और ये देश का पहला राज्य बना है, कौन सा राज्य है? राइट आंसर दें। गलत, मध्य प्रदेश। आपको बता दें एमबीबीएस को लेकर के जो है हिंदी का कोर्स भी इसने शुरू किया है। बहुत सारे डॉक्टर इस वजह से नहीं बन पाते थे कि इंग्लिश में पढ़ना पड़ता है। अब एमबीबीएस का हिंदी कोर्स भी लॉन्च किया गया है, कहां पर? भोपाल में। किसने लॉन्च किया है? तो आपको बता दें इनोग्रेट बाय अमित शाह जी। हिंदी में भी अब आप एमबीबीएस कर सकते हैं।
और यही भारत का वह राज्य जिसने सुसाइड को लेकर के, आत्महत्या को लेकर के प्रिवेंशन पॉलिसी बनाई है कि रोकथाम कैसे करें। अगला सवाल, भारत का पहला 3D printed post office जो है कहां पर है? तो आप बोलना बेंगलोर में है। भारत का पहला 3D printed post office, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ भारत में यदि आपसे कहा जाए ब्रेन को लेकर के पहला क्लिनिक जो है कहां पर बनाया गया, तो यहीं पर बनाया गया। नेक्स्ट, पुल्लमपारा जो ग्राम पंचायत है of which of the following state fully digital literate gram panchayat in the country. यदि आपसे कहा जाए पुल्लमपारा भारत की पहली जो है डिजिटल यदि आपसे कहा जाए ग्राम पंचायत बनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल आपकी परीक्षा में आएगा, डिजिटल ग्राम पंचायत। पुल्लमपारा ग्राम पंचायत जो किस राज्य में पड़ती है? भारत का पहला यदि आपसे कहा जाए फर्स्ट डिजिटल यूनिवर्सिटी जो है कहां पर बनाई जा रही है, तो यहीं पर बनाई जा रही है। तो डिजिटल पंचायत भी यहीं पर है। In which city the two nation, यदि आपसे कहा जाए डे नेशनल लेबर कॉन्फ्रेंस, यदि आपसे कहा जाए minister of labour and employment जो है हमारे इस समय देश के minister of labour and employment हैं डॉक्टर धर्मेंद्र प्रधान। बताइए अभी हाल ही में रोजगार और श्रमिकों को लेकर के सम्मेलन हुआ है 2 दिन का, ये कहां पर हुआ है? राइट आंसर दीजिएगा छोटे भाइयों। 25 से लेकर के 26 अगस्त 2022 को केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्रालय द्वारा किस शहर में 2 दिवसीय जो है राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन का आयोजन किया गया है? राइट आंसर नहीं। 25 से लेकर के 26 अगस्त 2022 को केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्रालय के द्वारा किस शहर में, तो आप बोलना तिरुपति। तिरुपति में आपको पता है बालाजी का मंदिर पड़ता है, ये कहां पर है? तो आंध्र प्रदेश में। With which country India has sign, ठीक है, 2 MOU, यदि आपसे कहा जाए cooperation in promotion MSME sector, micro small medium enterprises के लिए, मतलब भारत में जो है माइक्रो सूक्ष्म लघु मध्यम इंटरप्राइजेज को लेकर के जो है सूक्ष्म लघु और मध्यम इंटरप्राइजेज को लेकर के जो है यदि आपसे कहा जाए किस भारत के किस देश के साथ जो है MOU sign किया है, क्या हम पता है आपको MOU समझौते जो है साइन करते हैं, मतलब कि हम लोग जो है आपस में मिलकर के जो है बढ़ावा देंगे इस सेक्टर में। तो आप बिल्कुल सही, मॉरिशस, मॉरिशस, पोर्ट लुइस। अगला सवाल। तो ये आज के सारे बेहतरीन सवाल थे जो मैंने आपको कराए। ये सेशन आप सबको पसंद आया होगा। डेली सेशन जो है छोटे भाइयों आपको बता दूं, यह है डेली क्लास जो है 2 PM पर ही होगी, तो आप लोग अन्य दोस्तों को भी बता दीजिएगा YT session जरूर ज्वाइन करें। Revision is a key of success. बहुत सारे ऐसे करंट के सवाल जो आपको मैंने पहले कभी कराए थे, revision is a key of success, उनको भी पार्टिसिपेट करें और उनको यहाँ पर आंसर करें फटाफट, ठीक है। और साथ ही साथ मैं आपको डेली नए क्वेश्चंस भी लेकर के आ रहा हूँ। आगे आने वाले समय में YT में मैं आपको एक प्रॉपर सीरीज जो है प्रोवाइड करने वाला हूँ CGL 2022 के लिए, ठीक है, आपका, और 23 के लिए जो आपके एग्जाम आ रहे हैं। साथ ही साथ मैं यहाँ पर आपके जो MTS परीक्षाएं आ रही हैं उसके लिए भी मॉक प्रोवाइड करने वाला हूँ, GD के लिए भी, और जो लोग स्टेनो की तैयारी कर रहे हैं उन सब के लिए भी। तो CGL oblique CHSL 2022 और 23 दोनों के लिए, MTS और GD और स्टेनो सब के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल हैं। या इसके अलावा जो लोग CDS की तैयारी करते हैं या किसी भी स्टेट PCS की तैयारी करते हैं उनके लिए भी अत्यंत महत्वपूर्ण सवाल हैं जो GS के पूछे जाएंगे, तो उनको भी यहाँ पर शांति से करना चाहिए। आज ठंड बहुत है तस्कील बाबू, मैं खुद महसूस कर पा रहा हूँ, इसलिए पता है बहुत ज़्यादा ठंड है, पता नहीं दिल्ली में इतनी ठंड नहीं पड़ रही थी पिछले काफ़ी समय से, और अब पहाड़ों में जाने की ज़रूरत नहीं है, दिल्ली आइए। और आपको बता दूं इसके अलावा मेरी जो क्लास की टाइमिंग है 8 AM पर डेली प्लस प्रोवाइड करता हूं Unacademy प्लस में। जो लोग सब्सक्राइबर हैं Unacademy के वो मेरे प्लस सेशन जरूर देखें, जहां पर मैं आपको ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूं, सॉरी हिस्ट्री पढ़ा रहा हूं, एंशिएंट हिस्ट्री। और साथ ही साथ यहां पर रात में 10 बजे 10 PM पर छोटे भाई, रात में 10 बजे जो है मैं आर्ट एंड कल्चर पढ़ा रहा हूं, तो आर्ट एंड कल्चर के सेशन को भी आप ज्वाइन करें। इसके अलावा डेली मेरी फ्री स्पेशल क्लास एक तो 2 बजे यूट्यूब में हो गया और 9 PM पर फ्री स्पेशल क्लास होती है, तो आप फ्री स्पेशल क्लास को भी देखना ना भूलें। GS की संपूर्ण तैयारी के लिए जो है आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, ठीक है। ये फ्री स्पेशल क्लास को भी देखें, आप मेरे साथ जुड़ करके history, geography, polity, economy, science, current affair, strategy के सब कुछ कवर कर सकते हैं। और एक सबसे इंपॉर्टेंट सूचना कि आज जो Unacademy में नए साल के जो ऑफर का जो है वो आखिरी दिन है, तो अभी तक जिन लोगों ने भी Unacademy सब्सक्राइब नहीं किया है तो वह अब इंतजार ना करें, Unacademy के साथ जुड़ें और अपनी तैयारी को आसान बनाएं। Unacademy के साथ जुड़ते समय जब भी आप एक रेफर कोड फिल करेंगे कि आप रेफर कहां से हुए हैं, तो आप G10 discount code या रेफर कोड के रूप में यूज करेंगे। इसमें आपको 23% डिस्काउंट का ऑफर मिलेगा, प्लस आपको Unacademy के ऑल बैच एक्सेस करने को मिलेंगे। प्लस छोटे भाइयों आप सबको ध्यान देना है कि ऑल एजुकेटर की क्लास मिलेंगी। जितने भी एजुकेटर Unacademy में पढ़ा रहे होंगे आप उन सभी की A to Z class भी एक्सेस कर सकेंगे। तो आप G10 code apply करके Unacademy के साथ जुड़ें। लक्ष्य बैच जो है ये CHSL का बैच है, मैं आपको GS पढ़ाता हूं इस बैच में, तो आप लक्ष्य बैच को ज्वाइन करते समय भी G10 code apply करें, ठीक है। साथ ही साथ छोटे भाइयों यहां पर ध्यान दें कि यदि आप टारगेट MTS batch को ज्वाइन कर रहे हैं तो इसके लिए भी आप G10 code apply करें, MTS का बैच है। वह जो लोग CGL exam की तैयारी कर रहे हैं वो सफलता बैच को इनरोल करें और सफलता बैच को इनरोल करते समय भी आपको G10 जो है ये डिस्काउंट कोड अप्लाई करना है। आपको मैं GS पढ़ा रहा हूँ, GS में हर एक पार्ट को कवर करूंगा, कंप्यूटर भी आपको पढ़ाऊंगा, तो आप जुड़ें। साथ ही साथ Unacademy one stop solution है, आप सबको पता है टेस्ट सीरीज Unacademy की सबसे लाजवाब है और 15 तारीख का आपका जो स्पेशल टेस्ट है आप उसमें भी इनरोल करके उसके साथ जुड़ें। इंग्लिश, GA, general awareness, quant, reasoning और ये SSC के यहाँ पर SSC CHSL का फुल लेंथ टेस्ट, CHSL का, RRB group D का फुल लेंथ टेस्ट और रेलवे की परीक्षाओं के लिए भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। तो आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं टेस्ट के लिए भी और G10 code apply कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको पता है Unacademy आप सबको नोट्स प्रोवाइड करता है। यदि आप Unacademy के आइकॉनिक लर्नर का सब्सक्रिप्शन लेते हैं, Unacademy में यदि आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको Unacademy के आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में जो है यहां पर जो है नोट्स भी प्राप्त दिए जाते हैं। साथ ही साथ उन नोट्स में हार्ड कॉपी नोट्स होते हैं जो आपके घर के पते पर पहुंचाए जाएंगे और साथ ही साथ आप उनमें कंप्रीहेंसिव मटेरियल जो है आप मोबाइल से भी पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ आपको Unacademy की टेस्ट सीरीज, सारे के सारे बैच, वो सारा कुछ फ्री मिलेगा। तो आपको Unacademy के साथ जुड़ना है और आप पता है SSC के नोट्स कहां पर प्राप्त कर सकते हैं, तो क्लिक 1 आपको सेल्फ स्टडी मटेरियल पे जाना है, नोट्स ओपन करना है, टॉपिक डालना है जो भी डिजायर्ड टॉपिक हो, और GS से लेकर के आपके सारे नोट्स यहां पर मिल जाएंगे। Unacademy कंप्लीट, जैसे ही आप Unacademy का ऐप खोलते हैं तो बैटल एंड नोन, ठीक है, वेयर you stand, आप कहां पर खड़े हैं, किसी एक के साथ जो है आप जीए की क्विज कर सकते हैं, इंग्लिश की क्विज कर सकते हैं, मैथ की क्विज कर सकते हैं और सामने से जो भी कंप्यूटर होगा आप वो जवाब दे सकता है। आज के डाउट फीचर Unacademy की एक खूबसूरती है जहां पर आप किसी भी डाउट को क्लिक करके, फोटो को क्लिक करके, क्रॉप करके सबमिट करते हैं, उसका डाउट सॉल्यूशन जो है Unacademy के जो डाउट सॉल्वर्स टीम है वो आपको प्रोवाइड करती है, वीडियो सॉल्यूशंस भी आपको प्राप्त होता है। तो आप Unacademy के साथ जुड़ें, इंडिया का नंबर 1 एजुकेशन प्लेटफॉर्म जो आपकी तैयारी को बना रहा है बेहद आसान। तो आप इसके साथ जुड़ करके अपनी तैयारी को बेहद आसान करें, ठीक है। किसी का कोई सवाल, कोई प्रश्न तो मुझसे कर सकता है, कुछ भी सवाल हो, कोई कुछ भी पूछना चाहे मुझसे पूछ सकता है। आपके पास 2 से 3 मिनट का समय है, आप पूछ सकते हैं मुझसे।
किसी का कोई सवाल नहीं है तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। अपना ख्याल रखिए। मेरी प्रोफाइल में आप Unacademy में जाइएगा यहाँ पर, और मैं जो स्पेशल क्लास कराता हूँ उसको जरूर क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिएगा। किसी भी बैच को ज्वाइन करना है, जैसे ये बैच है, आपको इस बैच को सब्सक्रिप्शन लेना है, तो जैसे सफलता बैच है तो आप इसमें जब भी Unacademy सब्सक्राइब करेंगे तो यहाँ पर आपको G10 code ही अप्लाई करना होगा। ठीक है, यदि आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं तो देखिए सब्सक्रिप्शन लेना होगा तो आपको यहाँ पर अपग्रेड सब्सक्रिप्शन में जाना होगा। तो आप यहाँ पर आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, तो यदि आपने आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में क्लिक किया तो आपको यहाँ पर 12 महीने का लेना है कि आपको 24 महीने का लेना है, तो आप 24 महीने में जाएंगे और यहाँ पर जाकर के नीचे जो है G10 code जो है अप्लाई करेंगे। जैसे आप यहाँ पर G10 code apply करते हैं, आप देखिएगा बड़ा सा बदलाव यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। G10 code apply करेंगे, अप्लाई कर देंगे तो देखो यहाँ पर, सॉरी, आप यहां पर जाकर के जैसे ही आप 24 मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहेंगे तो आप यहां पर जाकर के जो है सिर्फ एक कोड अप्लाई करना है JEET10 10। जैसे ही आप ये कोड अप्लाई करते हैं तो आप देखिएगा और भी आपका डिस्काउंट हो जाएगा। देखिए अपने आप यहां पर डिस्काउंट और भी कम हो गया। मात्र 24 महीने पर आपको 398 रुपए का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन मिल रहा है पर मंथ के हिसाब से, और यदि आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो वो आपको 260 रुपये पर मंथ जो है मिलेगा। तो ये G10 code के बाद भी आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट जो है इस कोड को अप्लाई करने पर मिल रहा होगा। तो आप यहां पर G10 code apply करके और Unacademy के साथ जुड़ सकते हैं। 360 डिग्री का भी बैच आपको मैं प्रोवाइड करूंगा। क्लियर? कोड अप्लाई करना आ गया, कैसे अप्लाई करते हैं मैं एक बार दिखा देता हूं भाई। देखो जैसे आप Unacademy सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, जैसे ये एक आईडी है, आप यहां पर गए Unacademy में, और Unacademy में जैसे आप जाते हैं तो आपको पता चला कि मेरा बैच अच्छा लगता है, किसी भी बैच को आप ज्वाइन करना है तो ज्वाइन बैच में जाएंगे, ये बैच में जाएंगे और यहाँ पर यदि आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो यहाँ पर जाएंगे। 24 मंथ का ये देखो दिख रहा है 300, अभी कितना है 37 रुपए है पर मंथ के हिसाब से। आप पता है यहाँ पर इंस्टॉलेशन में भी मतलब कि आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। यहाँ पर आप गए, कोड आपने फिल किया JEET10, तो आप इस कोड के थ्रू जो है यहाँ पर गए और यहाँ पर अप्लाई कर दिए। कोड जैसे ही आप अप्लाई करेंगे तो देखो आपका डिस्काउंट हो जाएगा। फिर इसके बाद आप प्रोसीड टू पे करेंगे। जब आप प्रोसीड टू पे करने के लिए जाएंगे तो आपको एक चीज और फायदा होता है कि जो टोटल अमाउंट आपका बनेगा, ये देखिए इतना बन रहा है मात्र। फिर आप यहां पर कॉइन्स भी आपने रिडीम कर सकते हैं तो उसका पैसा अलग कट जाएगा। मात्र 5800 रुपए में जो है आपको Unacademy का सब्सक्रिप्शन जो है मिल जाएगा और आपको फिर उसके बाद पे करके आगे बढ़ जाना है। तो इतने कम पे पर जो है आपको Unacademy का सब्सक्रिप्शन मिलता है। सारे बैच मिलेंगे, चाहे जिस बैच में पढ़िए, चाहे जिस एजुकेटर से पढ़िए, हर एक क्लास आप एक्सेस कर सकेंगे। तो आप जरूर जुड़िए हमारे साथ। इस तरीके से आपको सब्सक्रिप्शन लेना होता है और कॉइन्स रिडीम करने होते हैं। देखो ये कोड अपने आप यहाँ पर दिख रहा होगा G10 applied, यहाँ पर कंप्लीट जो है अप्लाइड, ये 500 रुपये आपके कॉइन्स के भी रिडीम हो चुके हैं और ये जो टोटल अमाउंट। और इसके बाद आप चाहें यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं या जो भी आप फंक्शंस हैं उनका प्रयोग करके जो है पेमेंट कर सकते हैं। तो आप हमारे साथ जुड़िए, इंडिया का नंबर 1 एजुकेशन प्लेटफॉर्म है और आप अपनी तैयारी को आसान बनाइए। क्लियर है? चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you so much. Unacademy के साथ आपका कोई भी दोस्त जुड़ना चाहे तो।